ब्लॉगर रितिका सिंग हत्याकांट से जुड़ा एक सुराघ हात लगा है। ब्लॉगर की हत्या करने से पहले उसकी रेकी की गई थी उस जगय की। पहले भी हत्यारों ने उसके फ्लैट नमबर 404 पर जाकर रेकी की थी। हत्याकांड में शामिल काजल नाम की महिला ने ये रेकी की थी, ये बड़ी खबर और ये बड़ा क्लू, हत्यारों ने फ्लैट नंबर 404 पर जाकर इस पूरे इलाके की रेकी की थी और देखिए दर्ज एंट्री रेजिस्टर में नाम काजल का जो आरोपी है इस हत्या की। तो ब्लागर रितिका सिंग हत्याकांड से जुड़ा ये एक महत्वपुन अपडेट एक महत्वपुन सुराग हत्या करने से पहले उसके फ्लैट की रेकी की गई उसस्थान की रेकी की गई फ्लैट नंबर 404 पर जाकर रेकी की गई और हत्याकांड में शामिल काजल लाम की मह चल गई है और बजाए पुलिस की और इसको लेकर जब लगातार उस फ्लैट है उसकी लगातार आकास और आकास की तरफ से जो दो महिला आरेश्ट की गई है मौके से उनकी तरफ से लगातार रेकी की जा रही है तो इसने अपने आपको कजन फिश्टर रताया है और ऐसे में जो रइस्टर में एंटी निकलके आई है 24 जून को यह थ्या हुई है लेकिन 25 मई को यानि लगाओ एक महिने पहले काजल वहां पहुंची थी चार्टो चार्ट नम्मर फ्लैट पर और उसमें यह सब्सक्राइब कि हाँ इसमें विपुल और जो रिटिका है जो लेवन पार्टनर के तौर पर रह रहे हैं यानि इसका मतलग यह है यह सारी चीज है लंबे समय से तल लहीती कब कितने वज़े आना है कितने वज़े जाना है कौन-कौन साथ आता है कौन-कौन नहीं आता है तो यह आप करने के बाद यहां रिटिका और विपुल ने अपना फ्लैट बदल लिया है और वो इस प्लैटनम अपार्टमेंट में शिप्थ हो गए है तो आने जाने की जो एंट्री है वो उसमें बकाईदा राइस्टर की गई है और उसके एक महीने बाद एक प्लानिंग के तैस रिष्टर में है जिसकी अरेटिंग जी उसी दिन मौके पर होती है जो आपको कजन सिस्टर बता रही कि अलाकि पुलिस का एक दाबा है ये कोई रिष्टे में बहन नहीं है पैसों का लालत लेकर भाड़े पर एक महिला आपका रोपी को बुलाये गया है तो यह सारी चीज यह बड़े सवाल है कि जो चीजें एबीपी गंगा के हाथ लग सकती है और जिस पर एबीपी गंगा अपनी तफ्तीश को आगे बढ़ा रहा है उस मामले को जानने समझने के बाद भी पुलिस मौन क्यों है पुलिस क्यों नहीं कुछ है इस पर ततपरता दिखा रही ताकि जो परिजन है रितिका के वो संतुष्ठो पुलिस की कारवाई से कम से कम है बहुत बहुत धन्यवाद आप करे थे एबीपी गंगा खबर आपकी जवाब की